दोस्तों, दो दोस्त होते हैं और ये दोनों भी कोई भी काम एक साथ करते हैं, कहीं भी एक साथ जाते हैं। लेकिन पहला दोस्त है ये सिंपल होता है और दूसरा दोस्त ये थोड़ा स्मार्ट और चिकनी चोपड़ी बातें करने वाला होता है। लेकिन प्रॉब्लम तब होती है इन दोनों को भी एक ही लड़की पसंद आ जाती है। जो पहला दोस्त है वो उस लड़की से जबरदस्ती शादी कर लेता है, लेकिन वो लड़की दूसरे दोस्त से ही प्यार करती है और उसी के साथ ठपाठप करती है। और आगे क्या होता है ये हम फिल्म की कहानी में देखेंगे। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है ठीक ही होंगे। दोस्तों, इस फिल्म का नाम है curiosa और ये 2019 में रिलीज हुई थी। इसके IMDb पे रेटिंग है 5.5 स्टार आउट ऑफ 10। दोस्तों, इस फिल्म की कहानी की शुरुआत होती है 1985, जहाँ पे एक पार्टी हो रही होती है। इस पार्टी में दो दोस्त दिखाए जाते हैं। इसमें एक का नाम है पेरे और दूसरे का नाम है हेनरी। इनकी दोस्ती के चर्चे पूरे पेरिस में होते हैं क्योंकि ये दोनों भी कविता लिखते हैं और साथ ही साथ कहानियां भी लिखते हैं। इसमें पेरे जो है ये चिकनी चोपड़ी बातें करके लड़कियों को पटाता है, ये लड़कियों की न्यूड फोटो लेता रहता है, उनके साथ एंजॉय करता है। लेकिन दोस्तों, एंड्री जो है ये बिल्कुल अलग है, एकदम सिंपल और जेंटलमैन की तरह रहता है। एंड्री पहले से ही बहुत पैसे वाला होता है और पेरे एक साधारण फोटोग्राफर होता है। ये दोनों भी कविता लिखते हैं और साथ ही साथ कहानियां भी लिखते रहते हैं। एक दिन ये दोनों एक पार्टी में चले जाते हैं। वहाँ पे दोनों भी एक लड़की से मिलते हैं, इसका नाम है मैरी। दोस्तों, मैरी जो है इन दोनों के टीचर की लड़की है। यहाँ पे हमें दिखाई देता है कि दोनों भी उसके प्यार में पड़ जाते हैं। मैरी को पाने के लिए ये दोनों भी हर एक को कोशिश करते हैं। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि पेरे दोनों लड़कियों के साथ एक साथ ही फ्लर्ट कर रहा होता है, लेकिन उनकी माँ को ये सब पसंद नहीं आता, इसलिए वो पेरे को भी पसंद नहीं करती। लेकिन मैरी पेरे से ही प्यार करने लगी थी और वो उसी के साथ शादी करना चाहती थी। थोड़ी देर में ये दोनों पार्टी छोड़ के एक रूम के पास चले जाते हैं और वहाँ पे ये दोनों एक दूसरे के करीब आने लगते हैं। जैसे ये दोनों एक दूसरे से किस करने लगते हैं तब वहाँ पे मैरी की माँ आ जाती है और वहाँ पे इन दोनों का मिलन रुक जाता है। अगले दिन हमें दिखाया जाता है कि मैरी की माँ उसे समझाते हुए नजर आती है। वो कहती है कि तुम्हें हेनरी से ही शादी करनी होगी, क्योंकि वो बताती है कि उनकी फाइनेंशियल कंडीशन खराब है और जो भी कर्जा लिया हुआ है उस सारे कर्जे से मुक्त हो जाएंगे। मैरी की फैमिली की जबरदस्ती के कारण मैरी हेनरी से शादी तो कर लेती है, लेकिन क्या फायदा, वो तो पेरे से प्यार करती है। हेनरी और मैरी की शादी होने के बाद कुछ समय ऐसे ही गुजरता है और कुछ महीनों बाद पेरे हेनरी से मिलने के लिए आता है और वहाँ पे ये दोनों बातें कर रहे होते हैं। पेरे हेनरी से कहता है कि तुमने ये सब क्यों किया, तुम सब कुछ जानते थे मैं मैरी से कितना प्यार करता हूँ और मैरी भी मुझसे प्यार करती है, ये सब तुम जानते थे तभी भी तुमने उससे शादी की, तुमने मेरी दोस्ती का फायदा उठाया, तुमने मुझे धोखा दिया है। लेकिन हेनरी कहता है कि मैं भी तो उससे प्यार करता हूँ और इसीलिए मैंने उससे शादी कर ली। हेनरी कहता है कि तुमने कोई कोशिश ही नहीं की, अगर तुम कोशिश करते तो शायद तुम उससे शादी कर लेते। लेकिन उस पर पेरे कहता है कि शादी तो एक बंधन है और मुझे शादी करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि पेरे जो है यह हर दिन किसी न किसी को पटाकर अपने घर पे लेकर आता है। ये उसकी आदत बन चुकी है क्योंकि उसका एक लड़की से मन नहीं भरता था।
एक दिन हेनरी मेरी से बात करता है। उससे बात करते करते वो उसे बता देता है कि आज वो पेरे से मिला था और वो तुम्हारे बारे में बात कर रहा था, लेकिन मेरी उसके हर एक बातों को अनदेखा करती थी, उसे इग्नोर करती थी। वो सिर्फ उसके पास उसके पैसों के लिए आती थी और हेनरी भी चुपचाप उसे दे देता था क्योंकि हेनरी उससे बहुत प्यार करता था। वो पेरे की तरह नहीं था। आगे हम देखते हैं कि पेरे जो है ये एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर बन चुका है, लेकिन ये ऐसी वैसी फोटो नहीं, वो हर एक नई नई लड़कियों से मिलता है, उनके साथ एंजॉय करता है और उनके न्यूड फोटो लेकर अपने डायरी में रख लेता है, क्योंकि वो हर एक फोटो को लेकर उनकी कहानी के साथ उसके ऊपर एक बुक लिखना चाहता था। एक दिन मेरी पेरे के घर में आ जाती है और वहाँ पे वो कुछ लड़कियों को देखती है और उन सारे लड़कियों को देख के उसे बहुत जलन होती है। वहाँ पे वो पेरे से कहती है कि वो उससे आज भी उतना ही प्यार करती है जितना इससे पहले करती थी और इसीलिए वो आज उससे मिलने के लिए आई है। यहाँ पे ये दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और इसके बाद ये लोग चुम्मा चाटी करना शुरू कर देते हैं और फिर आगे क्या, यहाँ पे ये दोनों ठपाठप करना शुरू कर देते हैं। अगले दिन हम लोग देखते हैं कि मेरी न्यूज़पेपर पढ़ने लगती है। वहाँ पे एंड्री कहता है कि तुम्हें पेपर पढ़ने का इंटरेस्ट कब से हुआ, लेकिन मेरी वहाँ पे कुछ नहीं कहती, वो वहाँ पे स्माइल देकर उसे इग्नोर करती रहती है। लेकिन मेरी तो सिर्फ पेरे का एड्रेस देखने के लिए न्यूज़पेपर देख रही होती है। ये फंडा आप लोगों को समझ में आया दोस्तों? एक्चुअली पेरे जो है अपने फोटोशॉप की एडवर्टाइज पेपर में देता था और उसी में उसका एड्रेस भी रहता था और इसी एड्रेस पे पेरे ने मेरी को बुलाया होता है। आगे हम देखते हैं कि हेनरी जैसे ही घर से निकल जाता है, इसके बाद मेरी घर से निकल जाती है और पेरे के उस एड्रेस पे चली जाती है। यहाँ पे आने के बाद ये दोनों फोटोशूट करना शुरू कर देते हैं। पेरे उसकी हर एक पोजीशन में फोटो ले रहा होता है क्योंकि वो बिना कपड़ों के उसकी न्यूड फोटो ले रहा होता है। आगे हम देखते हैं कि पेरे हेनरी के घर पे आ जाता है और वहाँ पे ये दोनों बातें कर रहे होते हैं। वहीं पे मेरी आ जाती है। हेनरी कहता है कि तुम आने में बहुत लेट हो गई हो। मेरी कहती है कि हाँ, मेरा कहीं चक्कर चल रहा है, मैं अपने आशिक के साथ गप्पियां लड़ा रही थी इसलिए मुझे आने में लेट हुआ। मेरी हेनरी के साथ ऐसे ही बातें करती है क्योंकि मेरी हेनरी से प्यार नहीं करती, इसलिए हेनरी को ताने मारती रहती है। मेरी हेनरी के सामने पेरे से ऐसे बात कर रही थी जैसे वो उसका बॉयफ्रेंड, उसका पुराना आशिक हो और वहाँ पे इन दोनों की बातें चल रही होती है, इसलिए हेनरी वहाँ से निकल जाता है। तब मेरी पेरे के पास आ जाती है और वहाँ पे चुम्मा चाटी करने लगती है। और अगले दिन हम लोग फिर से देखते हैं कि मेरी पेरे के स्टूडियो में जाती है और वहाँ पे फिर से ठपाठप करना शुरू कर देती है। ऐसे ही कुछ दिन चलते रहता है, लेकिन एक दिन मेरी उसके एल्बम को देख लेती है। उस एल्बम में हर एक लड़कियों का न्यूड फोटो रहता है और उस एल्बम में उसके भी बहुत सारे फोटो रहते हैं और उन सबको देख के मेरी समझ जाती है कि दाल में कुछ काला है। दोस्तों पेरे जो है उस एल्बम को हर एक दोस्तों को दिखाता रहता है और उस एल्बम में हर एक फोटो के साथ वो उनकी कहानियां लिखता रहता है। एक दिन हेनरी और मेरी पेरे के पार्टी में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पे हर कोई मेरी की खूबसूरती की तारीफ कर रहा होता है और वहाँ पे पेरे का एक फ्रेंड आ जाता है और उससे मिलता है। उसे कहता है कि तुम आज बहुत खूबसूरत लग रही हो और उसकी तारीफ कर रहा होता है।
इसलिए वह हेनरी से कहती है कि हमें यहाँ से निकलना चाहिए। वो कहती है कि मुझे यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन हेनरी कहता है कि हम लोग पार्टी में आए हैं तो थोड़ा देर रुकते हैं और फिर चले जाते हैं। ऐसे ही थोड़ी देर में हेनरी और मेरी वहाँ से निकल जाते हैं। इसके बाद हेनरी को मेरी पे शक होने लगता है, इसलिए वो मेरी के कमरे में चला जाता है। उसके कबर्ड में उस ड्रॉअर में जाके छानबीन कर रहा होता है और वहाँ पे उसे मेरी के न्यूड फोटो और उसमें एक उनके बारे में लिखी हुई चिट्ठी मिल जाती है। उस चिट्ठी को पढ़ के हेनरी बहुत गुस्सा हो जाता है, बहुत परेशान हो जाता है और वो मेरी के पास जाता है और उसे समझाने की कोशिश करता है। वो कहता है कि पेरे हर एक लड़की के साथ ऐसा ही करता है और तुम्हें उससे बच के रहना होगा और तुम कोई उसके लिए स्पेशल नहीं हो, ना ही वो तुमसे प्यार करता है। वो हर एक लड़की के साथ ऐसे ही करता है और वैसे ही तुम्हारे साथ। वो कहता है कि तुम चाहती क्या हो कि शहर के सारे लोग तुम्हें वेश्या समझे और तुम अपनी न्यूड फोटो निकाल के उसे किसी को भी दिखाते रहोगी तो ये मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। और वहाँ पे गुस्से से हेनरी मेरी पे झपक जाता है और उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है, लेकिन वहाँ पे मेरी उसे धक्का दे देती है और उसे कहती है कि मैं तुमसे कभी प्यार नहीं करती और ना ही करूंगी और उसे यहाँ से जाने के लिए कहती है। पे हेनरी चुपचाप वहाँ से निकल जाता है। एक दिन मेरी पेरी के घर पे चुपके से चली जाती है और वहाँ पे वो चोरी चुपके उसे देख रही होती है। जब वो वहाँ पे देखती है कि बहुत सारी लड़कियाँ उसके पास है और उन लड़कियों के साथ ये टाइम पास कर रहा है तो उसे देखकर वो बहुत दुखी हो जाती है। मेरी को अब कंफर्म हो जाता है कि पेरे उसे धोखा दे रहा है, लेकिन तभी भी मेरी उसके साथ रिलेशन में रहना चाहती है। एक दिन मेरी उसके घर पे आती है। जब ये लोग अपना चरमकांड पूरा करते हैं तो उसके बाद वो रोने लगती है और उसे रोता देख उससे पूछता है कि तुम्हें क्या प्रॉब्लम है। मेरी कहती है कि मुझे पता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, इसलिए तुम मेरे साथ ऐसा कर रहे हो। पेरे कहता है कि मैंने क्या किया और वो कहती है कि मैं कुछ भी कहूँ तुम नहीं सुधरोगे। और वहाँ पे मेरी सोचने लगती है कि वो कितना भी समझाने की कोशिश करे लेकिन पेरे अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगा और उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन पेरे कहीं ना कहीं मेरी को समझने लगता है और धीरे धीरे उसके प्यार में पड़ने लगता है। लेकिन इसके कारण वो अलग अलग लड़कियों के साथ उनकी न्यूड फोटो लेना ये वो छोड़ नहीं सकता था, क्योंकि उसकी एक आदत बन चुकी है और इसी के कारण उसके फोटोशूट का काम भी शुरू रहता है, इसलिए वो ये सब नहीं छोड़ सकता था। एक दिन पेरे हेनरी के घर पे आ जाता है और उससे बातें करने लगता है। वो कहता है कि मैं अपने गर्लफ्रेंड को जोरा को अपने घर से निकाल दिया है, लेकिन जब से मैंने उसे निकाल दिया है तब से मैं उसे याद करता हूँ, जैसे कि मुझे उसकी आदत सी पड़ गई है और मैं उसे बहुत मिस करता हूँ। वहाँ पे हेनरी कहता है कि तुम्हें उससे प्यार हुआ है जो तुम नहीं समझना चाहते हो, लेकिन पेरे कहता है कि ये प्यार व्यार कुछ नहीं है, ये सिर्फ जुनून है, ये सिर्फ हमारे हवस मिटाने का कारण है। वहाँ पे हेनरी कहता है कि तुम एक काम करो, सब कुछ छोड़ के कुछ दिनों के लिए अल्जीरिया चले जाओ। और वहाँ पे पेरे मान जाता है और वो सब कुछ छोड़ के अपना सामान लेके वहाँ से निकल जाता है। जाने से पहले पेरे एक चिट्ठी लिखता है और वो यहाँ से जाने की वजह उसमें लिख देता है और वो चिट्ठी मेरी को दे देता है। उस चिट्ठी को पढ़ के मेरी बहुत अपसेट हो जाती है, वो बहुत दुखी हो जाती है और धीरे धीरे वो डिप्रेशन में चली जा रही होती है। और उसकी हालत देख के मेरी की माँ हेनरी से बात करती है। वो कहती है कि इस समय तुम्हें उसकी जरूरत है, तुम्हें उसके साथ रहना चाहिए, उसके साथ बातें करनी चाहिए और वहाँ पे वो उसे समझाने लगती है। लेकिन कुछ दिनों बाद हमें पता चलता है कि मेरी प्रेग्नेंट हो चुकी है जब मेरी एंड्री से कहती है कि वो पेरे के बच्चे की माँ बनने वाली है, इसलिए वो डाइवोर्स चाहती है, लेकिन एंड्री वहाँ पे मना कर देता है क्योंकि एंड्री कहीं ना कहीं आज भी उससे बहुत प्यार करता है और उसके खुशी के लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार है। कुछ दिनों बाद एंड्री अपने दोस्त से मेरी से मिलवाता है क्योंकि उसे लगता है कि इन दोनों में दोस्ती हो जाएगी और ये दोनों एक दूसरे को जानने लगेंगे। वहाँ पे मेरी उस आदमी के साथ खुश तो रहती है, लेकिन वह एंड्री के साथ बुरा बर्ताव करती रहती है। वहाँ पे एंड्री कंफर्म हो जाता है कि मेरी उससे प्यार नहीं करती और वो इससे आगे कभी उसे अपनाएगी नहीं। कुछ दिनों बाद पेरे उस शहर में फिर से आ जाता है और जैसे वो हेनरी से मिलने आता है तब वहाँ पे ये दोनों बातचीत कर रहे होते हैं। हेनरी उसे कहता है कि मेरी तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है और वो कहता है कि अगर उसे लड़का हुआ तो उसका नाम पेरे ही रखेंगे। अगले दिन हम लोग देखते हैं कि हेनरी मेरी और उस बच्चे को लेकर एक पार्क में चले जाते हैं और वहाँ पे पेरे को भी बुलाया जाता है और वो कहता है कि तुम दोनों बातें करो, तब तक मैं बच्चे को घुमा कर लाता हूँ। वहाँ पे मेरी पेरे से कहती है कि आज भी वो उससे उतना ही प्यार करती है जितना उससे पहले करती थी और वो कहती है कि वो हेनरी से प्यार नहीं करती। वहाँ पे पेरे भी कहता है कि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और वो कहता है कि मैंने तुम्हें बहुत तकलीफ दी है और वहाँ पे वो उससे माफी मांगने लगता है। वहाँ पे मेरी को खुश देखकर हेनरी भी खुश हो जाता है क्योंकि दोस्तों हेनरी अच्छे मन का होता है। वो चाहता है कि मेरी बहुत खुश रहे, वो चाहता है कि मेरी को हर एक खुशी मिले। थोड़ी देर में पेरे और हेनरी वहाँ पे बातें करते हुए नजर आते हैं। हेनरी कहता है कि क्या मैं इतना बुरा हूँ? वो कहता है कि मैंने मेरी से इतना प्यार किया, लेकिन इसके बदले में उसने मुझे क्या दिया? वो मुझसे चीट करती रही, मुझे धोखा देती रही। वहाँ पे पेरे को उसकी बातें सुन के बुरा लगता है। आगे हम देखते हैं कि एंड्री, पेरे और मेरी ये सब लोग एक होटल में चले जाते हैं और वहाँ पे एंड्री ने आजू बाजू वाले दो रूम बुक किए होते हैं। उसमें एक रूम में एंड्री चला जाता है और दूसरे रूम में पेरे और मेरी को भेज देता है। यहाँ पे मेरी और पेरे ये दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं और धीरे धीरे एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। वहाँ पे ये दोनों शुरू हो जाते हैं और यहाँ पे दूसरे रूम में इन दोनों की आवाज सुनकर हेनरी बहुत ज्यादा दुखी होने लगता है। वो वहाँ पे रोने लगता है। कुछ दिनों बाद मेरी की माँ उसके पास आ जाती है और उससे बातें करने लगती है। वो कहती है कि हेनरी बहुत ही अच्छा लड़का है, वो बहुत अच्छा इंसान है, आज उसी की वजह से हमारी चल रही है, अगर वो नहीं होता तो शायद हमारी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत खराब हो जाती। उससे कहती है कि क्या तुम खुश हो, क्योंकि तुम बहुत ही उदास लग रही हो। लेकिन मेरी वहाँ पे कोई जवाब नहीं देती, वहाँ पे चुपचाप बैठी रहती है। मेरी की माँ मेरी से बात करती है। वो कहती है कि उसकी छोटी बहन पेरे से बहुत प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है और वो कहती है कि उसके साथ वो खुश रहेगी। आगे हम देखते हैं कि मेरी की छोटी बहन वो पेरे के पास चली जाती है, उसके स्टूडियो में चली जाती है और वहाँ पे उससे बातें करती है। वो कहती है कि वो उसकी असिस्टेंट बनना चाहती है और वो कहती है कि वो उससे प्यार भी करती है। और यहाँ पे पेरे भी कोई मौका नहीं छोड़ना चाहता था। वो जल्दी से उसके करीब जाता है और उसके साथ भी उसके मशीन की सर्विसिंग करना शुरू कर देता है। ये सारी बातें मेरी को पता चल जाती है और इसी बात को वो भी राजी हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि अगर पेरे उसकी छोटी बहन से शादी करेगा तो पेरे को उसके साथ शादी करके इसी शहर में रहना पड़ेगा और इसी वजह से इन दोनों को एक दूसरे से मिलने के लिए कोई कारण भी देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मेरी पेरे के पास जाकर उसे सारी बातें बता देती है और उसे मना कर उसके छोटे बहन के साथ शादी करने के लिए राजी करती है। आगे हम देखते हैं कि पेरे ने मेरी की छोटी बहन से शादी कर ली है और इसके बाद मेरी और उसकी छोटी बहन ये दोनों भी स्टूडियो में आ जाते हैं। उन दोनों के भी बहुत सारे फोटो खींचकर उसे एल्बम में लगा देता है। दोस्तों पेरे जो है इसे अपने नेगेटिव धोने के लिए एक डार्क रूम में काम करना पड़ता था और धीरे धीरे उसके आंखों की रोशनी चली जाती है और वो अभी भी अपने आंखों का इलाज कर रहा होता है। आगे हम देखते हैं कि मेरी भी एक बहुत बड़ी राइटर बन चुकी है। उसने अपनी लाइफ पे एक बुक लिखी होती है और उसे पब्लिश भी की होती है। यहाँ पे उसकी बुक बहुत ज्यादा बिकने लगती है और वो बहुत ज्यादा फेमस भी हो जाती है क्योंकि उस बुक में एक लव स्टोरी लिखी होती है और उसी लव स्टोरी को लोग बहुत ज्यादा पसंद करने लगते हैं। और आगे हम देखते हैं कि मेरी के साथ एक आदमी बात कर रहा होता है और उसे डिनर के लिए रिक्वेस्ट करता है, लेकिन मेरी उसे मना करती है। वो कहती है कि आज नहीं, किसी दिन चलेंगे। और यहाँ पे दोस्तों इस फिल्म की कहानी खत्म हो जाती है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर दबाना ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट फिल्म की कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।